हेलो स्टूडेंट, तो स्वागत है आपका S.K क्लासेज MURSAN में। तो आज हम क्वेश्चन नंबर 11 को डिस्कस करेंगे, ध्यान से देखिएगा। पहले रीड कर लेते हैं। State whether the following are true और फॉल्स, जस्टिफाई योर आंसर। आपको जो स्टेटमेंट है वो ट्रू है या फॉल्स है, ये आपको जस्टिफाई करना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, ध्यान से रीड करिएगा। The value of tan is always less than 1। जो टेन ए की वैल्यू होती है वो हमेशा लेस देन 1 होती है। आइए देखते हैं। ये जो स्टेटमेंट है बिल्कुल फॉल्स है, क्योंकि देखो मैं आपको बताता हूँ टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है 1। जब इसने बोला टेन ए की वैल्यू जो है ऑलवेज लेस देन 1 होती है, एक से छोटी होती है, जबकि हमने खुद पढ़ा है टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू जो होती है वो 1 होती है। इसलिए ये जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल फॉल्स है, इनकरेक्ट है। पहली जो स्टेटमेंट है वो फॉल्स है। आइए सेकंड स्टेटमेंट को देखते हैं। Sec A equal twelve upon five for some value of angle A. Sec A की वैल्यू ट्वेल्व अपॉन फाइव हो सकती है। तो सेक ए को ऐसे समझें, सेक ए को आप मान सकते हो कॉस ए। अगर सेक ए को कॉस ए करोगे तो वैल्यू चेंज हो जाएगी five upon twelve. Five upon twelve को अगर सॉल्व करोगे तो ये 0 और 1 के बीच में आएगी, 0 और 1 के बीच में आएगी। और कॉस और साइन की वैल्यू हमेशा 0 और 1 के बीच में आती है। तो ये जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल करेक्ट है, ये जो स्टेटमेंट है बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट स्टेटमेंट को देखते हैं। थर्ड वाला जो पॉइंट है, cos is the abbreviation used for cosecant of angle A. तो ये आपकी स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि कोसेकेंट, कोसेकेंट जो होता है वो कोसेक के लिए होता है, कॉस के लिए नहीं। तो ये बिल्कुल इनकरेक्ट है। आइए नेक्स्ट देखते हैं। Cot A is the product of cot and A. इसमें बोला कॉट ए जो होता है वो कॉट एंड ए का प्रोडक्ट होता है, मल्टीप्लाई होता है। तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि कॉट एंड ए कोई मल्टीप्लाई नहीं होता। ए यहाँ पर एंगल के लिए यूज होता है, कॉट ए, ए कोई एंगल है और ये मल्टीप्लाई नहीं कर रहा होता है। अगर कॉट के साथ मल्टीप्लाई करता, जैसे मान लो कॉट 20 डिग्री है तो इसको हम 20 कॉट लिख सकते थे, जो कि नहीं लिख सकते हैं, इसलिए ये मल्टीप्लाई नहीं करता, ये एंगल होता है। इस चीज़ को ध्यान रखना, कॉट ए हो या साइन ए हो, कुछ भी हो, यहाँ जो होता है ये एंगल होता है, ना कि इसके साथ मल्टीप्लाई कर रहा होता है। नेक्स्ट देखते हैं फिफ्थ वाला जो पॉइंट है, sine theta equal four upon three. तो ये स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल फॉल्स है, क्योंकि फोर अपॉन थ्री को अगर आप सॉल्व करोगे, देखो फोर अपॉन थ्री डिवाइड करोगे, थ्री वन जा three, three three nine, one point three three कुछ ऐसे आएगा, जो वैल्यू 1 से ज़्यादा है, जबकि साइन की वैल्यू हमेशा 0 और 1 के बीच होती है या 0 या 1 हो सकती है, लेकिन 1 से ज़्यादा नहीं होती, इसलिए ये वाली जो स्टेटमेंट है वो गलत है। I hope आपको सारे क्वेश्चंस जो और ट्रू फॉल्स हैं, इनके स्टेटमेंट कैसे ट्रू है कैसे फॉल्स है, सब समझ में आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।